Bollywood singer neha Kakkar की शादी के दौरान जितनी ज्यादा चर्चा नेहा के पति यानी रोहनप्रीत की हुई है, उतने ही चर्चे नेहा कक्कड़ के एक्स बॉयफ्रेंड हिमांश कोहली के भी हुए हैं। इस बात में कोई शक नहीं है। हिमांश कोहली लगातार चर्चा में हैं और इन सबके बीच में आज हिमांश कोहली का बर्थडे भी है। 3 नवंबर को दिल्ली में हिमांश कोहली का जन्म हुआ 1989 में। आज वो अपना बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे हैं। उनका करियर छोटा रहा है, लेकिन इस करियर में काम से ज्यादा अफेयर को लेकर वो हमेशा सुर्खियों में रहे। नेहा कक्कड़ जो आज हिमांश से आगे अपनी लाइफ में शादी के बंधन में बंध चुकी हैं, उनका रिलेशनशिप और हिमांश के साथ नेहा का ब्रेकअप, इन्होंने हिमांश को मीडिया की सुर्खियों में बनाए रखा। एक चार्मिंग बॉय की तरह एंट्री करने वाले हिमांश कोहली बॉलीवुड में अपनी जगह बनाने में अभी तक फिलहाल पूरी तरह से कामयाब नहीं हुए हैं। टीवी पर आने से पहले वो एक रेडियो जॉकी हुआ करते थे। चैनल we के डेली सोप हमसे है लाइफ के जरिए हिमांश ने पहली बार टीवी इंडस्ट्री में कदम रखा। 10 महीनों तक इस शो का वो हिस्सा रहे। निर्देशक दिव्या कुमार ने उन्हें अपनी पहली फिल्म यारिया में मौका दिया। इस फिल्म में हिमांश कोहली ने लीड कैरेक्टर प्ले किया। हालांकि ये फिल्म पर्दे पर कुछ खास कमाल नहीं कर पाई। 2014 में रिलीज हुई इस फिल्म के बाद 2017 में हिमांश को एक बार फिर बॉलीवुड में मौका मिला। 2017 में उनकी 4 फिल्में रिलीज हुई। जीना इसी का नाम है, स्वीटी वेड्स NRI, Ranchi diary और दिल जो ना कह सका। इन फिल्मों में हिमांश ने काम किया, लेकिन किस्मत ने उनका साथ यहाँ पर नहीं दिया। हिमांश कोहली अपनी फिल्मों के चलते जनता के बीच अपनी जगह नहीं बना पाए, लेकिन नेहा कक्कड़ के साथ उनके अफेयर ने उन्हें खूब चर्चाओं में रखा। नेहा और हिमांश ने television reality show Indian Idol में एक दूसरे से प्यार का इजहार किया। काफी समय तक एक दूसरे को डेट किया। सोशल मीडिया पर एक दूसरे के साथ कई तस्वीरें साझा की, लेकिन अचानक एक दूसरे को अनफॉलो कर दिया, फोटोज डिलीट कर दी, फैंस के होश उड़ गए। नेहा को कई स्टेज शो के दौरान रोते हुए देखा गया। ब्रेकअप के बाद नेहा कक्कड़ पूरी तरह टूट चुकी थी। रियलिटी शो के दौरान भी वो रोई। लाइव कॉन्सर्ट के वीडियो भी उनके सोशल मीडिया पर वायरल हुए, जिसमें नेहा कक्कड़ रो रही थी। हिमांश इस मसले पर ज्यादा नहीं बोले हैं, लेकिन इसकी वजह से उन्होंने सुर्खियां खूब बटोरी हैं। NEXT9NEWS room की रिपोर्ट।